Hare Krishna everyone, welcome to this channel. I am your science educator. और इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे अपना पार्ट Nutrition. Nutrition क्या होता है? Nutrition का मतलब होता है कि फूड को इनटेक करना और उसके बाद उसे यूटिलाइज करना। इनटेक करना, हम ऐसे ज़्यादा बच्चे सोचते हैं कि बस Nutrition का मतलब होता है उसको इनटेक करना। नो, Nutrition का मतलब होता है इनटेक भी करा, उसके बाद उसको आपने यूटिलाइज भी करा, यानी कि उसके बाद आपने उसको पचाया भी। उस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं Nutrition. अब हम इसकी डेफिनेशन पढ़ते हैं और डेफिनेशन के में ही इसके इंपॉर्टेंस ऑफ Nutrition भी लिखा है, वो भी आपका बहुत ज़रूरी है पढ़ना, तो वो डेफिनेशन के अंदर इंक्लूड है, मैं आपको पढ़ के बताती हूँ। देखिए, Nutrition is the process of taking food. Nutrition एक प्रोसेस है फूड को टेक करने की by an organism and its utilization. Nutrition एक प्रोसेस है फूड को इनटेक करने की, यानी कि फूड को लेने की और एक ऑर्गेनिज्म के द्वारा और उसे यूटिलाइज करने की भी, ठीक है, by the body to build the body. For, देखो हम Nutrition ज़रूरी किस लिए, पढ़ो पढ़ो, देखो फॉर के बाद से फॉर ग्रोथ, ग्रोथ के लिए ज़रूरी है, है ना, to repair the damage, damage parts of the body and for energy. देखो damage parts of the energy कैसे, damage parts of the body कैसे मैम, कैसे अभी बताती हूँ। देखो मान लो आप आज गिरे, अब आप जब गिरोगे ना तो आपकी वो जो सेल्स थे ना वो तो डेथ हो गए। अब Nutrition क्या करेगा, Nutrition वहाँ पर जाएगा और वो आपके लिए न्यू सेल्स बनाएगा, तो इसलिए और energy देने के लिए। अब आप काम करते हो, पढ़ते हो, है ना, रनिंग करते हो, energy भी देता है, तो ये कहाँ से, कहाँ से आ रही है आपके पास energy? Nutrition से आ रही है, ठीक है। तो ये Nutrition था। अब हम पढ़ते हैं Nutrition के दो पार्ट्स, ठीक है। तो ये देखो, ये रहा आपके दो modes of Nutrition, two modes होते हैं Nutrition के और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक होता है ऑटोट्रॉपिक्स Nutrition और एक होता है हेट्रोट्रॉपिक्स Nutrition। ऑटो, ऑटो का मतलब होता है, ये देखो ये वर्ड ऑटो, ऑटो का मतलब होता है सेल्फ, ठीक है, सेल्फ। ऑटोट्रॉफिक Nutrition का मतलब होता है वो ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना खुद बना लेते हैं, उन्हें हम कहते हैं ऑटोट्रॉपिक Nutrition। और हेट्रोट्रॉपिक Nutrition का मतलब होता है जो ऑर्गेनिजम्स अपना खाना खुद नहीं बना पाते, वो किसी और ऑर्गेनिज्म में डिपेंडेंट है, उसे हम कहते हैं हेट्रोट्रॉपिक Nutrition। इसको हम और डिटेल में समझते हैं। देखिए ऑटोट्रॉपिक Nutrition मैंने आपको क्या बताया था, वो ऑर्गेनिजम्स जो अपने, अपना खाना खुद नहीं बना पाते, वो किसी और पे डिपेंडेंट है। ओ सॉरी, ऑटोट्रॉपिक्स ये नहीं, ये नहीं, सॉरी सॉरी सॉरी, वो तो हेट्रो है। ऑटोट्रॉपिक्स Nutrition का मतलब है वो ऑर्गेनिजम्स जो अपना खाना खुद बना लेते हैं, उन्हें किसी की भी ज़रूरत नहीं है, वो अपना खाना खुद बना लेते हैं, उसे हम कहते हैं ऑटोट्रॉपिक्स Nutrition। जैसे कि कौन, जैसे कि ग्रीन प्लांट्स। अब हम पढ़ लेते हैं इसकी definition. Autotrophic Nutrition is Nutrition in is, यहाँ पे दाएगा ऐड कर लेना इधर, ठीक है। Is the Nutrition in which organism prepare their own food From simple inorganic substances like carbon dioxide, water in the presence of sunlight and chlorophyll. तो क्लोरोफिल सनलाइट से खाना कौन बनाता है भाई? प्लांट्स ही तो बनाते हैं। फोटोसिंथेसिस पढ़ेंगे ना तब आपको पता चल जाएगा पूरा। अगर आपको फोटोसिंथेसिस पढ़ना है कि प्लांट्स अपना खाना कैसे बनाते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, वहाँ से जाके पढ़ सकते हो। चलिए, तो ऑटोट्रॉपिक्स क्या होगा भाई? जो अपना खाना खुद बनाते हैं, है ना, वो किसी पे भी डिपेंडेंट नहीं है। वो जो है किससे खाना बनाता है अपना खुद? कार्बन डाइऑक्साइड को यूज़ करते हैं, वाटर को, सनलाइट को और क्लोरोफिल को, ठीक है। इससे अपना खाना वो खुद बनाते हैं। जैसे कि कौन? जैसे कि आपके ग्रीन प्लांट्स। अब पढ़ते हैं हम हेट्रोट्रॉपिक्स। हेट्रोट्रॉपिक्स क्या? जो अपना खाना खुद नहीं बना पाते, वो किसी और पे डिपेंडेंट है। जैसे कि इंसान, हम इंसान, आप क्या अपना खाना खुद बना पाते हो? अब आप सोचोगे मैम हम बना तो लेते किचन में जाके, नहीं। सपोज करो आज आपको टमाटर की सब्जी बनानी है, तो वो जो टमाटर है वो टमाटर कहाँ से आया? आपको प्लांट नहीं तो दिया ना वो टमाटर, है ना। अगर प्लांट मान तो प्लांट उगता ही नहीं, ना टमाटर उगता तो आपको वो टमाटर मिलता कैसे? तो आपको वो टमाटर किससे दिया? प्लांट ने दिया ना। तो आप प्लांट पे डिपेंडेंट हो कि भाई प्लांट तो सब्जियां ग्रो करेगा, मैं तेरे से लूँगा फिर अपना खाना बनाऊंगा ना। तो इसलिए हम कौन है? हम लोग हेट्रोट्रॉपिक्स न्यूट्रिशन है। हम प्लांट्स और एनिमल्स पे डिपेंडेंट है। दूध हम किससे लेते हैं? एनिमल्स से, बकरी का दूध, गाय का दूध, है ना। तो हम क्या है? हम हेट्रोट्रॉपिक्स न्यूट्रिशन है, ठीक है। आप पढ़ते हैं इसकी definition. Heterotrophic nutrition is a mode of nutrition in which organism depend upon other organisms. वही है जो मैंने आपको समझाया है, वो किसी और पर डिपेंडेंट है। फॉर फूड, फूड के लिए, to survive. They can't make their own food like green plants. हम वो अपना खाना खुद नहीं बना सकते ग्रीन प्लांट्स की तरह, है ना। तो हम कौन है? हम लोग हेट्रोट्रॉपिक्स न्यूट्रिशन है। एग्जाम्पल्स कौन है? एनिमल। हम भी, हम इंसान भी तो एनिमल है ना। और एनिमल के एनिमल हो गए, एनिमल जैसे कि शेर, डियर, काउ, है ना। ये भी तो प्लांट्स पे डिपेंडेंट है ना बच्चों। ये भी किस पे डिपेंडेंट है भाई? प्लांट्स पे तो डिपेंडेंट है। घास फूस प्लांट्स ही तो देते हैं गाय को खाने के लिए। अब देखते हैं आगे, अब क्या है, ये थोड़ी लाइनें चली है, आप देख लो। देखो टाइप्स ऑफ हेट्रोट्रॉपिक्स न्यूट्रिशन। तो जो हेट्रोट्रॉपिक्स न्यूट्रिशन है ना वो तीन तरह के होते हैं। एक होता है सेप्रोट्रोपिक, एक होता है पैरासिटिक और होलोजोइक। ये आपको मैं पढ़ाने वाली हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में, ये डिटेल एक्सप्लेनेशन होगा, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। थैंक यू एवरीवन अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है, और अगर आपको कोई भी कुछ भी समझ आता है तो then make sure to subscribe this channel. Hare Krishna.